नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने official YouTube channel Sarkari Today News में। दोस्तों, आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि फूड सप्लाई डिपार्टमेंट की ओर से एक और नया नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। जी हां दोस्तों, आज ही ये नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है फूड सप्लाई ऑफिसर की नई वैकेंसी का। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको इस वैकेंसी की पूरी जानकारी देने वाले हैं, जैसा कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, कौन-कौन से स्टूडेंट इस वैकेंसी के लिए पात्र होंगे, आवेदन कब से कब तक चलेंगे और किस प्रकार आपको अप्लाई करना होगा। इस पूरे नोटिफिकेशन के माध्यम से हम आपको इस वैकेंसी की पूरी जानकारी देने वाले हैं, तो प्लीज वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों में शेयर करें और रोजाना इसी प्रकार सरकारी नौकरियों की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बेल आइकन जरूर दबाइएगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं फूड सप्लाई डिपार्टमेंट में आई 2021 की नई भर्ती की। ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, 2021 का नया नोटिफिकेशन है। आज ही ये नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है फूड सप्लाई ऑफिसर की वैकेंसी का। क्वालिफिकेशन क्या होगी, 10वीं 12वीं या फिर स्नातक, इस पर भी हम चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि इस वैकेंसी के लिए जो आपको सैलरी मिल रही है सत्रह हजार रुपए महीना आपको वेतन मिल रहा है। और इस वैकेंसी के लिए दोस्तों आपके लिए अच्छी बात यह है कि यहां पर अनुभव नहीं मांगा है। अगर आप फ्रेशर हैं, अगर आपके पास में कोई भी अनुभव नहीं है, एक्सपीरियंस नहीं है, तब भी आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इस वैकेंसी के लिए ऑल मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट्स ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आवेदन केवल आपको ऑनलाइन ही करना होगा। चलिए लेकर चलते हैं सीधा आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहां पर आपको वैकेंसी की पूरी जानकारी देंगे। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं, ये रहा ऑफिशियल नोटिफिकेशन, 30 दिसंबर 2020 को जारी कर दिया गया है। फूड सेफ्टी ऑफिसर की वैकेंसी यहां पर देखने को मिल रही है। तो दोस्तों आपको लेकर चलते हैं सीधा ऑफिशियल वेबसाइट पर, आपको बताते हैं इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कैसे करना है और भी डिटेल्स में जानकारी देंगे। तो पूरी जानकारी के लिए हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर आए Sarkari Today News dot com. आप चाहें तो गूगल में भी सर्च कर सकते हैं Sarkari Today News dot com. जैसे ही आप सर्च करेंगे आप सबसे पहले ऊपर आपको हमारी वेबसाइट मिल जाएगी। यहां पर आप जाकर के भर्ती की जानकारी ले सकते हैं और आवेदन भी कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको बता दें, ये जो वैकेंसी निकाली जा रही है फूड सेफ्टी ऑफिसर की, ओडिशा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन द्वारा निकाली जा रही है। फूड सेफ्टी ऑफिसर की पोस्ट है, 35 पदों पर यह भर्ती है। आवेदन केवल आपको ऑनलाइन करना होगा। सिलेक्शन प्रोसेस में आपका एग्जाम होगा, विवा वोस होगा और आपका मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। ठीक है, सैलरी आपको लगभग सत्रह हजार रुपए महीना आपको वेतन मिल रहा है। जॉब लोकेशन ओडिशा इंडिया की है। एज लिमिट जो है 21 से 32 साल है और एप्लीकेशन फीस जो है यहां पर नोटिफिकेशन में जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। इस वैकेंसी के लिए जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो एनी डिग्री मांगी गई है। अगर आप ग्रेजुएट हैं किसी भी सब्जेक्ट में, चाहे आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस में, बीबी टेक, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों इस भर्ती के लिए आवेदन कब से कब तक चलेंगे, तो नोटिफिकेशन 30 दिसंबर को जारी कर दिया है। यहां पर साफ साफ बताया जा रहा है, date of activation of the online application for the post will be notified shortly. तो यहां पर जल्द ही इसके आवेदन जैसे ऑनलाइन शुरू होंगे आपको अपडेट कर दिया जाएगा। आप चाहे तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के अपडेट चेक कर सकते हैं। डेली बेसिस पे आवेदन का लिंक यहां पर आपको मिल जाएगा कुछ ही दिनों के अंदर। तो ये नोटिफिकेशन तो जारी कर दिया गया है, इसके आवेदन कब से कब तक चलेंगे वो जल्द ही यहां पर ऑफिशियल वेबसाइट पर अपडेट किया जाएगा। तो यहां पर आप देख सकते हैं रियल वैकेंसी है, हंड्रेड हंड्रेड परसेंट जो है रियल वैकेंसी है, नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। दोस्तों इस वैकेंसी के रिगार्डिंग कोई भी सवाल या कोई भी कंफ्यूजन है तो कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।